हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है AKS LAW CLASSES में। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं IPC के most important MCQ question part 9। इससे पहले हम पार्ट फर्स्ट से लेकर के पार्ट 8 तक अपलोड कर चुके हैं, उन्हें आप प्लेलिस्ट में जाकर ज़रूर देखें। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे आगे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचती रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 156। इससे पहले हम 155 तक क्वेश्चन कर चुके हैं, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। अपराध एक ऐसा कृत्य है जो विधि द्वारा निषिद्ध तथा समाज के नैतिक मनोभावों के प्रतिकूल दोनों ही होता है। यह विचार व्यक्त किया है ऑप्शन ए ब्लैकस्टोन ने, ऑप्शन बी केनी ने, ऑप्शन सी स्टीफन ने, ऑप्शन डी ऑस्टिन ने। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी स्टीफन ने। क्वेश्चन नंबर 157, प्राचीन समाजों में दंड विधि अपराध विधि नहीं थी, बल्कि यह दोष विधि थी। यह कथन है ऑप्शन ए जे स्टीफन का, ऑप्शन बी शमशुल हुदा का, ऑप्शन सी रसेल का, ऑप्शन डी हेनरी मैन का। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? यदि आपको पता है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी हेनरी मैन का। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 158, सूत्र नलम क्रिमेन सीने लेगे नल्ला पोइना सीने लेगे से निम्न में से क्या अभिप्रेत नहीं है? ऑप्शन ए दांडिक विधि का भूतलक्षी प्रभाव से लागू न होना, ऑप्शन बी दांडिक विधि की कठोर अन्यथा सॉरी कठोर व्याख्या की जानी चाहिए, ऑप्शन सी विधि की अनिधिमान्यता, ऑप्शन डी विधि में निश्चितता। तो इसका सही उत्तर क्या होगा बताइए। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी विधि की अनिधिमान्यता। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 159, निम्नलिखित में से कौन सा अपराध की चार अवस्थाओं के सही क्रम को दर्शाता है? ऑप्शन ए फर्स्ट परिणाम, सेकंड आशय, थर्ड तैयारी, फोर्थ प्रयत्न। ऑप्शन बी दिया गया है फर्स्ट आशय, सेकंड प्रयत्न, थर्ड तैयारी, फोर्थ परिणाम। ऑप्शन सी दिया गया है फर्स्ट आशय, सेकंड तैयारी, थर्ड प्रयत्न, फोर्थ परिणाम। और ऑप्शन डी दिया गया है फर्स्ट प्रयत्न, सेकंड तैयारी, थर्ड आशय, फोर्थ परिणाम। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी फर्स्ट आशय, सेकंड तैयारी, थर्ड प्रयत्न, फोर्थ परिणाम। ठीक है, तो इस हिसाब से हमारा ऑप्शन जो सी है वह सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 160, भारतीय दंड संहिता में कौन सा प्रावधान संयुक्त दायित्व से संबंधित है? Option A section 34, option B section 35, option C section 149, option D उपरोक्त सभी धाराएँ। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर है ऑप्शन डी उपरोक्त सभी धाराएँ। क्वेश्चन नंबर 161, सामान्य आशय का अर्थ है। ऑप्शन ए एक जैसा आशय, ऑप्शन बी वही आशय, ऑप्शन सी सभी द्वारा आशय में भागीदारी, ऑप्शन डी समान योजना। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? यदि आपको पता है तो आप हमें बताइए कौन सा ऑप्शन सही है, जल्दी से कमेंट करके बताइए। सामान्य आशय का अर्थ क्या है? सामान्य आशय का अर्थ है सभी द्वारा आशय में भागीदारी, यानी ऑप्शन सी है वह हमारा सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 162, किस स्थिति में कोई संपत्ति किसी व्यक्ति के कब्जे में मानी जाती है? ऑप्शन ए पत्नी, ऑप्शन बी सेवक, ऑप्शन सी लिपिक, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। क्वेश्चन नंबर 163, धारा 34 के लागू होने के लिए यह आवश्यक है कि आपराधिक कृत्य किया गया हो। ऑप्शन ए केवल दो व्यक्तियों द्वारा, ऑप्शन बी पाँच व्यक्तियों द्वारा, ऑप्शन सी दो से अधिक परंतु पाँच से कम व्यक्तियों द्वारा, ऑप्शन डी एक से अधिक व्यक्तियों द्वारा। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी एक से अधिक व्यक्तियों द्वारा। क्वेश्चन नंबर 164, अपराधों में वे सहायक होते हैं जो केवल खड़े रहते हैं और प्रतीक्षा करते हैं। यह कथन निम्नवाद में किया गया है। Option A Mehboob Shah emperor, option B Virendra Kumar Ghosh versus emperor, option C R Ram Prince, option D Sheraj versus D Rutzen. तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा option B Virendra Kumar Ghosh versus emperor. Next question, question number 165, विकृतचित्तता की दशा को साबित करने का भार होता है। ऑप्शन ए चिकित्सक पर, ऑप्शन बी अभियुक्त पर, ऑप्शन सी अभियोजन पर, ऑप्शन डी पुलिस अधिकारी पर। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी अभियुक्त पर। क्वेश्चन नंबर 166, भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा एक संबंधित है। ऑप्शन ए अपराध की परिभाषा से, ऑप्शन बी संहिता के नाम और उसके प्रवर्तन के विस्तार से, ऑप्शन सी संहिता के नाम और उसके क्षेत्राधिकार से, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी संहिता के नाम और उसके प्रवर्तन के विस्तार से। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 167, निम्नलिखित में से कौन मूल्यवान प्रतिभूति नहीं है? ऑप्शन ए, एक पट्टे की प्रतिलिपि। ऑप्शन बी, एक किराया पत्र। ऑप्शन सी, तलाक का विलेख पत्र। ऑप्शन डी, एक प्रोमिसरी नोट। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, एक पट्टे की प्रतिलिपि, यानी मूल्यवान प्रतिभूति नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 168, भारतीय दंड संहिता 1860 की धारा तिरपन के अंतर्गत निम्न में निम्नलिखित में से कौन सा दंड नहीं है? ऑप्शन ए जुर्माना, ऑप्शन बी निर्वासन, ऑप्शन सी संपत्ति का समपहरण, ऑप्शन डी मृत्यु। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी निर्वासन। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 169, भारतीय दंड संहिता के निम्न अध्यायों में से कौन सा अध्याय एक सामान्य अपवादों को उपबंधित करता है? ऑप्शन ए अध्याय फोर्थ, ऑप्शन बी अध्याय थर्ड, ऑप्शन सी अध्याय सेकंड, ऑप्शन डी अध्याय फर्स्ट। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए अध्याय fourth. Next question, question number 170, यदि किसी व्यक्ति का कृत्य सामान्य अपवाद के अंतर्गत आता है तो ऑप्शन ए कोई दंड नहीं, ऑप्शन बी उस अपराध के लिए विहित दंड का आधा, ऑप्शन सी उस अपराध के लिए विहित दंड का चौथाई, ऑप्शन डी न्यायालय के स्वयं विवेक पर निर्भर। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए कोई दंड नहीं, यानी किसी व्यक्ति का कृत्य यदि 76 से लेकर 106 तक सेक्शन के अंतर्गत आता है, यानी कि सामान्य अपवाद के अंतर्गत आता है, तो उसको कोई भी दंड नहीं मिलेगा। क्वेश्चन नंबर 171, इग्नोरेशिया जूरिस नॉन एक्यूकिसेंट के सिद्धांत से क्या तात्पर्य है? ऑप्शन ए विधि की जानकारी न होना कोई माफी क्षम्य नहीं है। ऑप्शन बी तथ्य की जानकारी न होना कोई माफी क्षम्य नहीं है। ऑप्शन सी विधि की जानकारी न होना माफी योग्य है। ऑप्शन डी तथ्य की जानकारी होना माफी योग्य है। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इस सिद्धांत का सही उत्तर है ऑप्शन ए विधि की जानकारी न होना कोई माफी क्षम्य नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 172, ए एक पुलिस ऑफिसर वारंट के बिना जेड को जिसने हत्या की है पकड़ लेता है। ए ने कौन सा अपराध किया है? ऑप्शन ए सदोष परिरोध का, ऑप्शन बी सदोष अवरोध का, ऑप्शन सी ए तथा बी दोनों का, ऑप्शन डी कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी कोई नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 173, भारतीय दंड संहिता की कौन सी धारा कहती है कि कोई अपराध नहीं है जो दुर्घटना से घटित होता है? ऑप्शन ए धारा 79, ऑप्शन बी धारा 78, ऑप्शन सी धारा 80, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी सेक्शन 80, यानी सेक्शन 80 के अंतर्गत कोई आता है तो ये माना जाएगा कि कोई कोई अपराध नहीं है जो दुर्घटना से घटित होता है। यह सेक्शन 80 के अंतर्गत दिया गया है। Next question, question number 174। A सावधानी पूर्वक कुल्हाड़ी से लकड़ी काट रहा है, लकड़ी का फल उसमें से निकलकर उछल जाता है और निकट खड़ा हुआ बी उससे मारा जाता है। ए ने कारित किया है। ऑप्शन ए हत्या का अपराध, ऑप्शन बी कोई अपराध नहीं, ऑप्शन सी आपराधिक उपेक्षा, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा, बताइए, यदि आपको पता है तो आप बताइए पहले इसका सही उत्तर क्या होगा। यानी वो सावधानी पूर्वक लकड़ी काट रहा है, कुल्हाड़ी का, कुल्हाड़ी से लकड़ी काट रहा है और पास में जो खड़ा हुआ व्यक्ति है उसके कुल्हाड़ी लग जाती है, उछलकर उसके लग जाती है, वो मर जाता है। तो ए ने क्या अपराध किया है? इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा कोई अपराध नहीं किया। ये सेक्शन 80 के अंतर्गत आएगा कि ए जो है वो सावधानी पूर्वक कार्य कर रहा था और उसकी दुर्घटना घटित हुई है, उसका कोई इंटेंशन नहीं था उसको मारने का। तो ये जो है ऑप्शन बी हमारा सही उत्तर होगा कि ए ने कोई अपराध नहीं किया है। Next question, question number 175, मैकनाटन का वाद संबंधित है। ऑप्शन ए विकृतचित्ता से, ऑप्शन बी मत्तता से, ऑप्शन सी बाल्यावस्था से, ऑप्शन डी दुर्घटना से। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए विकृतचित्ता से। क्वेश्चन नंबर 176, भारतीय दंड संहिता की कौन सी धारा अनैच्छिक मत्ता के आधार पर प्रतिरक्षा से संबंधित है? ऑप्शन ए धारा चौरासी, ऑप्शन बी धारा पिचासी, ऑप्शन सी धारा छियासी, ऑप्शन डी धारा सतासी। तो इसका सही उत्तर क्या होगा बताइए? यानी अनैच्छिक मत्ता के आधार पर प्रतिरक्षा से संबंधित है। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी धारा पिचासी। Next question, question number 177, private प्रतिरक्षा का अधिकार उपलब्ध है। ऑप्शन ए केवल वयस्कों को, ऑप्शन बी केवल उनको जो विधिपूर्ण अपराध कारित करने के लिए सक्षम है, ऑप्शन सी केवल लोक सेवकों को, ऑप्शन डी बिना आयु अथवा सक्षमता की अपेक्षा सभी को। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? यानी प्राइवेट प्रतिरक्षा का राइट्स किसको है? हमने आपको ऑप्शन बता दिए, आप हमें इसका सही उत्तर बताइए। आपके हिसाब से कौन सा सही उत्तर होगा?
इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन डी, बिना आयु अथवा सक्षमता की अपेक्षा सभी को प्राइवेट प्रतिरक्षा का अधिकार उपलब्ध है। ठीक है, तो इस हिसाब से हमारा ऑप्शन डी सही उत्तर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 178, किस अपराध के विरुद्ध प्राइवेट प्रतिरक्षा का अधिकार उपलब्ध नहीं है? ऑप्शन ए आपराधिक अत्याचार, ऑप्शन बी जालसाजी, ऑप्शन सी रजिस्ट्री, ऑप्शन डी चोरी। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी जालसाजी, यानी जालसाजी अपराध के विरुद्ध प्राइवेट प्रतिरक्षा का अधिकार उपलब्ध नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 179, भारतीय दंड संहिता में प्राइवेट प्रतिरक्षा के अधिकार पर निर्बंधन वर्णित है। ऑप्शन ए धारा छियानवे में, ऑप्शन बी धारा अट्ठानवे में, ऑप्शन सी धारा निन्यानवे में, ऑप्शन डी धारा 106 में। तो इसका सही उत्तर क्या होगा बताइए? प्राइवेट प्रतिरक्षा के यानी प्रतिरक्षा के अधिकार पर निर्बंधन वर्णित है। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन सी धारा निन्यानवे, यानी धारा निन्यानवे के अंतर्गत प्रतिरक्षा के अधिकार पर निर्बंधन वर्णित किए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 180, भारतीय दंड संहिता की किस धारा के अंतर्गत एक व्यक्ति स्वेच्छापूर्वक शरीर की व्यक्तिगत प्रतिरक्षा के अधिकार के प्रयोग में मृत्यु कारित कर सकता है? ऑप्शन ए धारा सत्तानवे, ऑप्शन बी धारा 100, ऑप्शन सी धारा 103 और ऑप्शन डी धारा निन्यानवे। तो इसका सही उत्तर क्या होगा? यानी किस धारा के अंतर्गत एक व्यक्ति स्वेच्छापूर्वक शरीर की व्यक्तिगत प्रतिरक्षा के अधिकार के प्रयोग में, यानी अपना सेल्फ डिफेंस के लिए, अपने शरीर की प्रतिरक्षा के लिए मृत्यु कारित कर सकता है। उसको इतना डिफेंस है वो किसी सामने वाले की मृत्यु तक कर सकता है। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन बी धारा 100, यानी सेक्शन 100 में के अंतर्गत ये दिया गया है कि एक व्यक्ति स्वेच्छापूर्वक शरीर की व्यक्तिगत प्रतिरक्षा के अधिकार के प्रयोग में मृत्यु कार्य तक कर सकता है। ठीक है, तो इस तरीके से हमारे आईपीसी के टोटल 180 क्वेश्चनों को सॉल्व कर लिया है। आगे भी हम आपके लिए वीडियो लाते रहेंगे। उम्मीद है आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी। आप हमारे चैनल को ज़्यादा से लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर करें, जिससे वो भी इसका लाभ उठा सकें, आपके और आपके दोस्तों की अच्छे से तैयारी हो सके। यही हमारा उद्देश्य है। Okay, thank you so much.